बहुत लॉंग टाइम चलने के बाद में खून रुख जाता है परिशानियों लिख जाती है जिसको कहते हैं कि भी पैर सोगे हाँ सोगे ऐसे हमारा पिछ्वडा सो जाता है अब क्या होगा अब देखना अब हम जैसे हमारे पास बहुत लंबी खाली रोड है सोचो बहुत लं से आते हैं तो हमारी जो बैक है बम एस या फिर पिछ्वडा उसमें बहुत जादा दर्द होने रख जाता है और लॉंग राइड पे या शॉर्ट राइड पे या सीटी राइड पे भी पिछ्वडा तो दर्द करता है क्योंकि सीट जो होती हमारी वह इतनी जादा पिछ्वडा दर्द ना करें हेलो दोस्तों मेरा नाम है सौरब और आप इस वक्त देख रहे हैं टिंकू मून चैनल आज मैं लेके आया हूं एक ऐसी सीट जो कि आपकी बम को डिक्कत नहीं रहेगी और वह सीट है यह वाली यह एक कंपनी है फीगू इन्होंने सोचा यह कि जब हम लॉंग ड्राइब करते हैं तो हम कोई सीट लगवा लें या कुछ भी लगवा लें तो हमारी जो बम होती है वह हमेशा दर्द करती रहती है और बहुत लॉंग टाइम चलने के बात में खून रुख जाता है परिशानी होने लिग जाती है जिसको कहते हैं कि पैर सो दो ब्लगी और जब भी आप ऐलद मझाओगे तो आपको ऐसे हिंदु मिलेगी इसकी दाफ में यह मिलेगा यह nutriment धर ङलेगा इसमें यहाँ पेhid भी पिर फैर के नगर चैने के इस रिखेगा है इस बैग के निदर यह बबल्ल सोते है आप आऊ जैसे अगर किसी को याद हो तो 60s में, 70s में आनि कि 1950s के इंदर मैं गालियों चला करती दुप इसेनEDA air suspension होती थी उसके इंदर स्प्रिण suspension नहीं होती थी यहां ऑशा सा सिलेंडर होता होता है , सबसे नरम और सबसे अचिसा सस्पेंशन होता है अश यह तर्ज पर इस कंपणी ने यह बनाई सीध जब आप इसको खोलोगे तो यह एक ऐसा सा निकलेगा एयर बैक या एयर बबल या फिर एयर सस्वेंचन या एयर कुशन वैसे मैं इसको एयर कुशन ही बोलना चाहूंगा जोगी कुशन है उसमें भरती है दूसी बात कमपनी का जो गाइडलाइन्स है वो यह है कि इस एयर बढ़नी है मैंने भी पड़ा था इनका जो यह थैंकिंग नोटे स्केंदर लिखा होता सब कुछ यह वाल्व खोलो और मुह से भरो और इस वाल्व को टाइट कर दो यह बढ़ जाता है पूरा का पूरा प्रोड़क्त मेरे को परसनली अच्छा लग रहा है क्योंकि कंपनी ने प्रोड़क्त बनाया तो थोड़ा सा सो समझ के भी बनाया फिर जब यह भर जाए इसको स्केंदर डालो वैसे निकालने की जोतनी है यह तो मैंने निकाल लिया जैसे दिल्ली एंसी रोड नी मिल सकती आपको इतनी खाली और इतनी हिप प्यारी ऐसे ही मुझे भी कि ऐसा कोई प्रोड़क्त नहीं मिला जो कि मेरी लॉंग टर्म्स जैसे कि मैं को दिल्ली गुड़गा हूं रोज ट्यवल करना पड़ता है तो यह वली सीट लगाने के बाद में भी मेरे को प्रॉलम हुई और जब हम जाते किसी लंबे ट्रिप पे तो भाई सच बताओं त से अब कुषण है हवा है उसके अंदर और वो कुषण है तो आपको समभलो कोई ना कहीं तो फायता दे गई अब आप इसके उपर ऐसे करकर अपने रखा और आफ बाइक चला रहे हो माला लो अब को इसी विवाग चला रहे हो या रूजर बाइक चला रहे हो और लॉंग जब मैं इसको बिना लगाए चलाता था तो मेरे यहां पर रेड लाइट पर बार बार उठना पड़ता था और दर्द होता था ऐसे सगड़ना पड़ता था बैक पेन होता दूसरा इसमें जटके नहीं लगते जारा तेज यह जो एर है यह तरहिंगे का सस्पेंशन का काम करती है तो जब जटका लगता है तो उसको एक्जॉफ कर लेती है तो आपकी जो बैक कमर जो है उसमें भी जारा जटके नहीं लगते एक और चीज़ जब भी आप लांग ड्राइब के लिए जा remembrance सारा समान आपने ले लिया अपने बैं सब ले लिया सारी च यह मैं काफी सालों से यूज करता हूँ क्योंकि मेरे डेली टू गुडगाओं का ट्रिप होता है रोज तो कभी का और मेरी खाली रोड्स आती हैं लबी-लम्बी या सर्दियों के इंदर हाथ ठंडे जाते हैं सबको पता यह एक हाथ छोड़के लोग एक हाथ ऐसे जेम में ड आज मिल गई में को लखी ली तो मैं शूड कर रहा हूँ अगर रोड़ खाली है और आपको लंबा लंबा ही जाना है एक ही स्पीड में रखनी है तो वह होता है क्रूस कंट्रोल जो की आपको एक्सलेटर है इसको रोक देता है तो मैंने भी यही करता हूँ मैं काफी सालों से तो मैंने सोचा है कि यह ट्रिक बताऊं आज सबको यह ट्रिक होती है कि ऐसा एक रिंग ले लेते हैं लोग और यह रिंग ऐसे एक्सलेटर वाली हैंडिल में पढ़ा रहता है अब इसको आपको इस साइड के तर फसाना होता है अब क्या होगा अब देखना अब हम जैसे हमारे पास बहुत लंबी खाली रोड है सोचो कि बहुत लंबी खाली रोड है अब हमें उस पर लगातार वाइक चलानी है हमने फिफ्ट गेर में डाल रखी वाइक और हलका सा एक्सलेटर छोड़ा तो यह देखो एक्सलेटर हो गया जाम वापीस नहीं गया ना बापकी व अब बहुत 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 लंबी रोड है और मेरी बाइक अपने आप ही चल रही है अब मेरे को कुछ करनी की जो नहीं बढ़ रही है दोनों हाथ मेरे फ्री है जब मैं चाहूं इस एक्सलेटर को बंद कर सकता हूं कैसे जब भी मुझे ब्रेक लगा नहीं है तो मैं इसको एसे करके रोग दूँगा और यह बंद जाएगा और जब भी मुझे इसको चलाना तो मैं से गरके एक्सलेटर दे दूँगा और यह जो है अपने आप चलने लगेगी यह होता है क्रूस कंट्रोल यह बहुत महंगी गाड़ियों में और बाइक्स में आता था बट जुगार बाजी के लिए हम इसको ऐसा हम इसको ऐसे सालों से चला रहे हैं बच्पनों से चला तो अगर यह सीट कोई लेना चाहता है क्योंकि में को काफी इंप्रेसिव लगा प्रोड़क्त काफी अच्छा है बस कंपनी के लिए मेरा एक यह सजेशन है कि इसके रेट है यह थोड़े से ज्यादा है तो इसके रेट थोड़े कम करो आपके पास पब्लिक भागी भागी है कि क्योंकि मैं इसको दो दिन से यूज कर रहा हूं और यह मेरे को काफी इंप्रेसिव लगा जानदा चीज है बिल्ड कॉलिटी अच्छी है लॉंग लास्टिंग लग रहा है कि फटेगानी खराब नहीं होगा और अगर लंबी राइड करते हो तो लंबी राइड तो तो पेड होता है क्योंकि कोई क्या देगा पेड करनेगा वीडियो यार हमसे ले लेगा वापिस तो चलो बाए बाए टेक केर सी यू कीप रॉकिंग कीप पॉचिंग खुश रहो मजे में रहो हमाईशा अजाद रहो हसते खेलते रहो दूआओ में याद रखना बाए